Hello friends, मैं Pramila I N D chef में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, घी के खुरचन से आज हम मिठाई बना रहे हैं घर के सामानों से। बनाना उतना ही आसान है जितना खाने में स्वादिष्ट है। तो इसे बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स, और इस मिठाई को आप घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हो। इस मिठाई को पूरे मार्केट में ढूँढने से ये मिठाई आपको नहीं मिलेगी। तो बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हमने लिया चूल्हे पे कढ़ाई, गैस को जला लिया है। आधी कटोरी हमने चीनी डाला। तो फ्रेंड्स, और भी कम अगर पसंद करते हो मीठा तो और भी कम चीनी ले सकते हो। और इसके अंदर हमने डाला तीन टेबल स्पून पानी। पानी को डाल के गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखते हुए चलाते हुए इसका एक तार तक चाशनी बना के हम तैयार करेंगे। तो फ्रेंड देख पा रहे होंगे चीनी हमारी मेल्ट हो गई है और चाशनी के अंदर अच्छा सा बुलबुला आने लगा है। तो इसी तरह से लगातार चलाते हुए एक तार की चाशनी बना के तैयार कर लेना है। तो देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, चाशनी बनने लगी है। तो थोड़ा से और इसे मेल्ट करते हुए चलाते हुए इसे पका लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे घी का खुरचन। एक कटोरी भर के ये हमारा घी का खुरचन था। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल हम स्लो रखते हुए इसे हम मिक्स करेंगे। देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, अच्छे से ये मिक्स हो गया है। इसी तरह से मिक्स करते हुए इसके अंदर डालेंगे नारियल का बुरादा। देख पा रहे होंगे ये दो टेबल स्पून है नारियल का बुरादा। डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो जितना हमने नारियल का बुरादा लिया था उतना ही इसके अंदर डालेंगे मिल्क पाउडर। अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो आप इसके जगह मैदे का इस्तेमाल कर सकते हो। मैदे को थोड़ा सा रोस्ट करके इसी तरह से मिक्स करके मिल्क पाउडर की जगह मैदा डाल के आप बना सकते हो। ये मिठाई बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। देख पा रहे होंगे इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद गैस का जो गैस हमने जला रखा है, फ्लेम मीडियम रखा है यानी स्लो रखा है, उसे अब कर लेंगे बंद। देख पा रहे होंगे और एक बर्तन में हम घी लगा के तैयार कर लिए थे। अब ये जो मिठाई हमने बना के तैयार किया है इसी बर्तन में निकाल लेना है।
तो सारे मिठाई को हम निकाल लेते हैं और एक मिठाई का शेप दे देंगे, यानी इकट्ठा करने के बाद, और इसे ठंडा करना है। तो पंखा के नीचे आप आधा घंटा तक रख के ठंडा कर लेना है, फिर मिठाई को कट करना है और इसे आप फ्रिज में रख के भी ठंडा कर सकते हो। तो देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, इस तरह से हमने एक शेप दे दिया है। अब पंखा के नीचे आधा घंटा के लिए हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा करने के बाद ही इस मिठाई को हम कट करेंगे। तो इस तरह से आप मिठाई घर में बना के जब भी मीठा खाने का मन करे या कोई त्यौहार हो तो आप इस मिठाई को बना सकते हो। अगर मिठाई की रेसिपी हमारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो फ्रेंड एक बार ज़रूर बनाना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि ये मिठाई की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिठाई को कट कर लेते हैं। अब इस तरह से बना के खा के कमेंट करके हमें ज़रूर बताना।